ना चाहता हूँ और बिल्कु सही कह रहे थे कि वेद स्वर्ग की बात करता है लिकिन खुदा की बात भी करता है भगवत गीता में भी स्वर्ग की बात लिखा है खुदा का भी लिखा है आप बोले अल्ला के करीब आने के लिए भगवत गीता सही है बराबर दिया तो इसके लिए अभी वेद तो संस्कृत में है वो पड़ नहीं सकते लेकिन जो भगवद गीता है वह बहुत सारी इसमें ट्रांसलेशन हो गए लिए और जो भगवद गीता है बहुत सारे आदमी ने लिखी हुए गर्वन दोसो तीन सो लोगों ने लिखी है आपने अपने बिल्कुल सही कहा लिकिन इस कौन का जो घिता है भगवद गीता वो गुरू परमपरा में है वो भी आदमी है आपके स्वामी प्रभू पधा बरबर वर प्रभू पधा इंसानी थे ना इंसानी थे ना मैं किदर ना बोल रहा हूँ यह हमारा कुरान जो है ना डायरेक्ट अल्ला की तरफ से नाम हमस अल्ला सुलम ने लिखा है हम लोग ने यह कुरान जो है डायरेक्ट अल्ला की नाजिर यू बहू इसने जितने भी दिगर मज़ाइब की किताब है जैसे वक्त जाने लगे बदलते के आप बिल्कुल सही के तिनसो किताब है बाइबल सेक्डो किताब हमारे आईरेफ में दोसो कितम की बाइबल है आप कितमे मानेंगी कुरान आप लो कोई भी कुरान नो इंडिया में अमेरिका में यूके में इंदुस्तान में पुना में हू बहो वही है एक लख की बात दूर रही आ की मातरा ई की मातरा जबर जेर पेश वो भी फरक नहीं है फता दम्मा कसरा में भी फरक नहीं है ओरिजनल कुरान में तो फता दम्मा कसरा थाने लेकिन आज जब हम पढ़ते है माशाल्ला तो मैं यह कहना चाहता हूँ जितनी किताबे पहले आए आज भी आप बिल्कुल सही कहते है भगवत गीता वेत का निचोड़े लेकिन जब निचोड़ होता है वो असली फल से वंटड़िक करे तो फल और एहमे मैं बिल्कुल मानता हूँ स्वामी पगुपता मानते हैं कि भगवत गीता क्या है वेत का निचोड़े और वो कहते हैं मैं भी पढ़ चुका है आपकी भगवत गीता आईजिटीज पढ़ चुका है उसमें ही लिखा उसका ही टांसलेशन था भगवत गीता आत्याय नमबर साथ श्लोका नमबर बीस में जो कोई दुनियादारी के पीछे भागता है वो गलत खुदाओ के पीछे भागता है आपकी भगवत गीता में लेकर आईजिटीज में और उसका अगर प्रिफेस पढ़े ही उसमें लिखा है कि ये जो वेध है वो गाई है बोश से गाई है और क्रिशन क्या है दूद निकालने वारा इंसान और दूद क्या है भगवत गीता है प्रिफेस में लिखे लिए कौन कहता है आपके स्वामी प्रभू पदा मुझे उसका टांस्टेशन पसंद है अक्सर हमारे हुआ भी माईशाहला पचास से ज्यादा भगवत गीता है मैं लेकिन स्वामी प्रभू पदा की गीता को पसंद करता हूँ अच्छी गीता है इसलिए मैं प्रिफेस कह रहा हूँ लेकिन उसमें भी लिखा हुआ है उसके अंदर भी वो निचोड़े वेत का निचोड़े लेकिन निचोड़ मतलब नहीं कि असल फल को गाही को छोड़ देंगे गाही चले जाएंगी तो दूद क्या करेंगे आप गाही रहेंगी तो दूद मिलते रहेंगा ना दूद को लेंगे गाही को मार देंगे दूद आपके खतम हो जाएगा भाई गाही को जिन्दा रखो रोज दूद लो बराबर के ने दूतरे बच्चे पैदा करेंगे गाये लेकिन तो गाये को मत छोड़िए इस से हमें पता लगता है उसमें लिखा हुआ है आपके वेद में लिखा हुआ है कि और एक पेगंबर आने वाला है आपकी भगवत गिता में लिखा है चैप्टर नमबर चार में वर् लेंगा वेद से उसमें पता चलते हैं जिसम कहते हैं पैगंबर आखरी पैगंबर आखरी आउतार को ने कलकी आउतार अगर आप वेद में मानते आपको आखरी आउतार कलकी आउतार में मानना ही पड़ेंगा फिर यह आप कह सकते हैं असल भक्तू भगवत गिता का आपने के नाम क्या है सुमती सुमती की मानी अमन अर्भी में कहते हैं आमिना महम्मत सल्दाव सल्म के वालदा का नाम था आमिना उसमें लिखा है कल्किया उतार चैप्टर नमबर अभी हवाला भी दे रहा हूं मुम्मस अल्लाव सलम्म के वालिद का नम दा अब्दुल्ला उसमें लिखा है वो इसी जगा में पैदा होंगे जो अमन की जगा है हम मानते के मक्का एक अमन की जगा है उसमें लिखा है कि वो उस फैमिली में पैदा होंगे जो उस इलाके के अमीर होंगे हम जानते के बारवी तारीक माधव के दिन पे पैडा होंगी हो बारवी रभी आवरर जिय उम्मद s.a. पैड़ा है आगे आप पढ़ेंगे वेज्ध में लिखा है कि उसके चार करीब दोस्त थे जिसका हमें जिकर करें उनको सबसे पहली जो वही आएंगी वह आएंगी एक गार के अंदर हम जानते मुहम्मद सबसे पहली वही आए गार हिरा में फिर वो करेंगे हिज्रत नौत के तरफ फिर से वापिस आएंगे मुहम्मद सबस्क्राइब गंटा सिर्फ तसकिरा कर सकता हूं मुहम्म कुरान को बात नहीं मानना सिर्फ जरूरी नहीं अमल करना जरूरी है मैं काउंगा मैं खुदा को मानता हूं खुदा की बात पर अमलं न पर स्वेकार थीरिक गॉर्ण से बहुत मुपच करता हूं वालिद की बेज़ती करता हूं मालत की बातने मानता हूं वालिद से बतमीजी करता हूं तो क्या फाइदा आप समझे ना समझ रहा हूं लेकिन आपने कुछ पहलें के अभी 10-15 मिट पहले आपने काहा था कि जो भी है कुरान है वेद है और मैं जानता हूं सनातर धर्म में एक खुदा को मानते हैं वो मानते खुदा की पतिमाने अख्स नहीं है बराबर यह मानते लेकिन मैं यह जानना चाहता हूं आप कल की आउतार में आप मेरे सवाल को घुमाँ मत मैं यह जानता हूं सनातर धर्म के बारे में जानता हूं पहले स्टेज में आप पास कर चुके एक खुदा में मानते बिलकुल सही मैं यह बात जानना चाहता हूं कि उस खुदा के आउतार पैगंबर आखरी पैगंबर में आप मानते हैं क्या नहीं म मुहम्मद अन्मे ने आपके लिए सब के लिए यह ना बिल्कुल सभी कोई एक मजब का थोड़ी रहता है गुरू तो सब के लिए रहता है वो एक मजब का थोड़ी गुरू रहता है कि वो एक मजब के लिए वो सब मधब के लिए गुरू रहता, तो वानता ही मैं उसको बिल्कुल सही, लेकिन ये कहना के सब मधब यक्सा है हूब हूँ, ये सही ने यक्सानियत है, इसलिए मैंने का यक्सानियत पर अमल करो आप बोलेंगे, मैं सब हिंदु चीज़ पर करेंगा, करे हिंदु जाते बुद्परस्टी करने के लिए, आपने करते अच्छी बात हैं हुप ऐसी लिए, मैं आपको कॉंगराइजिलेयर करता हूँ, आप तुम्छा करता हूं। क्योंकि सच्au Stef Zahlen, बुद्परस्टी नहीं करता है। अब आदे इंतियान में सफलता पा गए हैं अभी ये पुछता हूं मैं जिस आपने का आप अगर मुम्म्मत स्लिशलों को आखरी पैगंबर मानते है तो उसके पैगाम पे अमल करना जरूरी है सिर्फ पैगाम को पढ़ना जरूरी नहीं पैगाम पे अमल करना जरूरी है अगर मैं कहता हूं मानता हूं लकिन अमल ने करते हैं तो कोई फाइदा ने तो ये होता है कि अपने मन से ख़ुदा की बात तो आखरी पैगाम में एक खुरान शरीफ और आखरी पैगंबर मुम्मत स्लिशलों में मानना जरूरी है पिर ही आप सही तरीके ते मदभ को पैचान सकेंगे नए तुझ बोलनेगा आपको मुझे यह कहनत है तो आभी आप बोल रहे हैं आमल करना चाहिए तो मैं मौमिन बनने का पूरा कोशिश किया क्योंकि मैं आपको पू childhood मौमिन बोने को रहे हैं यह इतना याद में इना रखा हूं नहीं सकता हं पूरा प्रॉबलम जो कमियं कर लूँगा कि जारेगा आभा इम अबहुता Dogdasर को बना पीचन पूछ नहीं मैं आपको परसनल ही मिलता हूँ बाद में पीछी अच्छा बाद में मिलेंगे स्टेज के बाद इंशाला ठीक है आरे कृष्णा